नमस्कार पेरेंट्स मैं सोंपरकाश प्रिंसिपल इंपरियल पबिक स्कूल शिरी मुकसर साहिब और आज मैं कुछ बड़ी ही इंपॉर्टन बतें आप लोगों के साथ शेर करने आया हूँ देखिए अभी examinations का time चल रहा है और बच्चे काफी जादा busy है और इसके बाद वक्त शिरू हो जाएगा admissions की भाग दोड़का ऐसे में ये सही समय रहेगा कि आप लोगों के साथ ये बड़ी important बातें मैं यहाँ share करूँ देखिए parents, as a parent, जब भी आप अपने बच्चे के लिए school खोजते हैं या school में admission के लिए जाते हैं तो वो कौन सी चीजे हैं जिनका आप खास ख्याल रखते हैं Parents को यही होता है कि school में बढ़ाई अच्छी हो, खेल कुद अच्छे हों, core curriculum activities भी काफी अच्छी होती हो तो लेकिन इन सब के आवा भी अगर आप मेरे नजरिये से देखें तो आपको जो सबसे important सवाल पूछना है किसी भी school से वो ये कि आपके बच्चे की school में involvement कितनी है और उसकी growth के लिए school में उसे कितनी opportunities available हो रही है जी हाँ parents देखिए talent सब बच्चों में हो सकता है और होता भी है लेकिन depend करता है कि उस talent को opportunities कितनी मिलती है बड़ी मशूर कहावात है कि talent is nothing without opportunities देखना ये पड़ेगा कि हमारे बच्चे को जितना वो deserve करता है क्या उतने मौके उसे आगे बढ़ने के उसे grow करने के मिल रहे है सभी बच्चों को समान तोर पे अफसर प्रदान करता है और वो अफसर होते हैं उस बच्चे की योगता के बता देख उसके talent के बता देख जो बच्चे sports में अच्छा कर रहे हैं उनको sports में ही उतनी ही opportunities अभिलेबल करवाई जाएंगी जितने की जो बच्चे academics में अच्छा कर रहे हैं उनको भी school level पे district level पे state level और national level पे exposure दिलवाने के लिए वो school क्या कर रहा है इसी तरह से जो बच्चे co-curricular activities में अच्छे हैं कोई बच्चा debate में अच्छा है कोई बच्चा quiz में अच्छा है तो कोई बच्चा elocution में speech में अच्छा है तो क्या उस बच्चे को सिरफ school level पे ही मौके मिल रहे हैं या उसका exposure बाहर भी हो रहा है जिसे कि उसके potential को और निखारा जा सके तो इन चीजों पे depend करता है कि बच्चे की growth कितनी और किस तरह से होगी इसके लावा जो अगला important question आप लोगों को पूछना चाहिए वो यह कि स्कूल में teaching का method है teaching methodology है वो किस तरह की है देखिए अब वो जमाना चला गया जब कुछ questions के रटके और marks अच्छे हासिल करके और बड़ी असानी से नोक्रियां में हो जाया करती थी आज का जमाना नोकरी का नहीं है आज का जमाना entrepreneurship का है या अगर हम बात करें तो government sector में कोई नोकरियां नहीं है और private sector में जो नोकरियां है वो degree या marks देखके नहीं बलकि वो बच्चे की talent और quality देखके मिलती है तो ऐसे में जिरूरी है कि बच्चा जो भी सीख रहा है जो भी पढ़ रहा है उसको वो बच्चा सीखे और इसके लिए experiential learning का जो concept CBAC ने दिया है क्या school वाकई उस concept के according teaching कर रहा है क्या school के teacher इतने trained और qualified हैं कि वो जो भी topic पढ़ा रहे हैं उसके साथ किसी ना किसी experiential learning activity को connect कर पा रहे हैं और बच्चा अपने पढ़े हुए topic को वास्तव में अपने जिन्दगे में उतारने के लाइक बन रहा है कि नहीं बच्चे की learning किस कदर develop होती है यह बहुत कुछ इस हद तक never करता है कि school का learning environment कैसा है बच्चों को conducive learning environment प्रवाइड करवाना किसी भी school की खासियत होनी चाहिए और अच्छे school की खासियत होती भी है बच्चा अगर खुश रहे के पढ़ेगा अगर बिना pressure के पढ़ेगा तो naturally वो ज़्यादा बढ़ेगा वो सीखेगा भी और बढ़ेगा भी और अगर वहीं on the contrary अगर मैं बात करूं कि किसी स्कूल का learning atmosphere conducive नहीं है pressure some माहौल है, fear some माहौल है और बच्चा स्कूल जाने से ही घबरा रहा है तो भूल जाये कि बच्चा वहाँ पे learning करके आएगा हाँ एक routine जरूर पूरा होगा और मुझे लगता है उस किसम के बढ़ाई से ना बच्चे को ना ही बेरेट को किसी किसम का कोई फाइदा नहीं होने वाला है और महत्वड़ों बात कि किसी भी स्कूल का जो curriculum है सारा साल में स्कूल के अंदर जो भी चीज़ें academic है या co-scolastic है या sports है जितनी भी चीज़ी होनी है उन सब की planning जो curriculum के नाम से हम लोग करते हैं वो कितना balanced curriculum है कितना scientific curriculum है और वो कितना ज्यादा immersive और inclusive है तो एक school के लिए एक अच्छा curriculum प्लान करना अपने आप में एक बहुत बड़ा challenge है और as a parent यह आपका right बनता है कि आप school के staff से, principal से school के curriculum के बारे में खुल के बातचीत करें so that आपको पता लगे कि उस curriculum में आपके बच्चे के talent को आपके बच्चे की growth potential को ध्यान में रखते हुए कितनी opportunities available हैं महत्वपूर्ण जो मुदा रहना चाहिए वो यह कि value based education का एक school के curriculum में क्या स्थान है आज हम देख रहे हैं कि social media या internet का जमाना है crime rate भी बड़ी तेजी से उपर जा रहा है तो ऐसे में naturally हमें as a parent अपने बच्चों की security की और अपने बच्चों के right moral development की फिक्र होती है तो school का moral education का जो platform है वो किस कदर strong है school क्या effort खास तोर से क्या कोशश है school करता है कि बच्चों के अंदर एक high level of morality को inculcate करने के लिए या उसको develop करने के लिए school कौन कौन से कदम उठा रहा है बच्चों के साथ community participation है या फिर parents की counseling है आज इस चीज़ की भी जरूरत है कि school का एक बहुत अच्छा connect parents के साथ establish हो parent को अपनी बात रखने का school को parent को अपनी बात कहने का और दोनों का एक समुचा जो discussion है जिसके साथ हम बच्चों की evolvement पे काम कर सकते हैं तो क्या school इस कदर community oriented community related activities organize करता है जिसमें की parent की भागिदारी भी शामिल है तो ये चीज़ें as a parent हमें देखने चाहिए अपने बच्चे के लिए एक अच्छा और सही school का चुनाब करते हुए क्योंकि मैं ये मानता हूँ education किसी भी society की किसी भी country की nation की backbone होती है और किसी भी देश के नागरेक उतने ही तन और मंद से स्वस्थ होंगे जितने अच्छी उनकी education होगी तो मेरी आप सबसे ये request कि बच्चे की education के लिए और बच्चे की admission के लिए आप जरूर ये जो जरूरी परताल है ये करें और उसके बाद ही अपना बहुत बहुत तन्यवाद